सो गाइस, पिछली वीडियो में हम लोगों ने देखा था लूप्स को, यानी कि फॉर लूप, वाइल लूप और डू लूप कैसे काम करते हैं। आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं स्विच, स्विच केस स्टेटमेंट और ब्रेक स्टेटमेंट को। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत करेंगे स्विच केस स्टेटमेंट से कि स्विच केस स्टेटमेंट क्या होता है। तो मैं सबसे पहले उसके सिंटैक्स को मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने इसके सिंटैक्स को कॉपी कर लिया। अब चलिए हम लोग सबसे पहले इसका काम क्या है, कहाँ पे हम लोग यूज़ कर सकते हैं इसको, इसको सबसे पहले समझते हैं। So guys, switch case statement का हम लोग यूज़ वहाँ पे करते हैं जहाँ पे हम लोगों को बहुत बड़े नंबर्स में डिसीजंस लेना होता है और वो उस डिसीजंस का जो आउटपुट या इनपुट होता है वो हमें सिर्फ एक वेरिएबल में स्टोर करना होता है। तो इसको हम कुछ सिम-, सिंपल में समझ सकते हैं। मान लीजिए हम लोगों को एक रिमोट कंट्रोल रिसीवर का प्रोग्राम बनाना है, तो उसमें क्या होगा कि हम लोग एक सेंसर लगाएंगे जो कि आईआर रिसीवर को रिसीव करेगा और उसको हम, हम लोग अलग-अलग एलईडी को यानी अलग-अलग फंक्शन में हम लोग उसको ऑपरेट कर सकते हैं। मान लीजिए बल्ब ऑन कर सकते हैं, फ़ैन के लिए अलग स्विच बना सकते हैं, टेबल लैंप के लिए अलग बना सकते हैं। तो चलिए इसको हम लोग और अच्छे से समझते हैं अपने प्रोग्राम बनाकर कि कैसे हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर सिंटैक्स देखेंगे कि इसको लिखने का, स्विच केस को लिखने का तरीका क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग लिखते हैं स्विच, उसके बाद फिर हम लोग पैरेंथेसिस के अंदर जो भी वेरिएबल में हम लोग वैल्यू को स्टोर करना चाहते हैं उस वेरिएबल का नाम इसमें लिखेंगे। उसके बाद नीचे आएंगे हम लोग, या यहाँ से भी हम लोग कर्ली ब्रैकेट को शुरू कर सकते हैं और इसके नीचे से भी हम लोग शुरू कर सकते हैं। तो इसमें आप लोग कंफ्यूज नहीं होना, आप ऊपर चाहो तो यहाँ से भी शुरू कर सकते हैं, नीचे से यहाँ से भी आप लोग शुरू कर सकते हैं, तो इसमें कोई मैटर नहीं करता है। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग ओपन कर्ली ब्रैकेट और यहाँ हम लोग देख नीचे देते हैं क्लोज कर्ली ब्रैकेट। अब इसके अंदर हम लोग अपने केस लेवल को डिफाइन करते हैं। मान लीजिए यहाँ हमने लिखा स्विच, पैरेंथेसिस के अंदर हमने एक वेरिएबल का नाम दिया जिसमें हम लोगों को वैल्यू स्टोर कराना है। अब नीचे आएंगे हम लोग लिखेंगे केस लेवल। मान लीजिए इसमें हम लोग केस लेवल वन सेलेक्ट सेट कर सकते हैं। उसके बाद फिर हम उसके अंदर स्टेटमेंट्स को लिखेंगे कि हम लोग मान लीजिए कुछ भी स्टेटमेंट्स लिख सकते हैं। उसके बाद फिर हम लोग हम लोगों को इस प्रोग्राम को, इस केस लेवल को ब्रेक करने की ज़रूरत होती है, क्योंकि आप लोग यहाँ देख सकते हैं मैंने केस लेवल इसमें सेलेक्ट किया, केस लेवल वन हो सकता है, टू भी हो सकता है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब यहाँ से हम लोगों को इस प्रोग्राम को टर्मिनेट करने की ज़रूरत पड़ती है, तो इसके अंदर हम लोग अपने स्टेटमेंट को लिखते हैं। उसके बाद फिर हम लोग यहाँ से ब्रेक लगाते हैं, ब्रेक के बाद हम लोग सेमी कोलोन लगा के इसे टर्मिनेट करते हैं। तो ये हो गया केस वन हम लोग टर्मिनेट करेंगे। उसके बाद फिर केस टू में आएंगे, यानी केस लेवल टू या थ्री फोर जो भी आप लोग दे सकते हैं। इसमें हम लोग केस लेवल देंगे। उसके बाद फिर इसमें आप लोग यहाँ एक बात गौर करना, मैंने यहाँ मैं यहाँ भूल गया था बताने के लिए, यहाँ हम लोग केस लेवल लिखेंगे ऊपर में केस, आप इसमें कुछ भी लिख सकते हैं, मान लीजिए केस लेवल वन लिख सकते हैं या अपने अकॉर्डिंग कुछ भी इसमें नाम दे सकते हैं। Case level one, one two three four etcetera etcetera. अब इसके आगे हम लोग कोलन लगाएंगे, इसमें सेमी कोलन नहीं लगाएंगे क्योंकि यहाँ से अभी हमारा प्रोग्राम कंटिन्यू हो रहा है। उसके बाद स्टेटमेंट देंगे, फिर ब्रेक लगाएंगे, उसके बाद उसको सेमी कोलन से टर्मिनेट करेंगे। उसके बाद केस लेवल टू में आएंगे, इसको भी सेम टाइप से लिखेंगे। अब सबसे लास्ट में हम लोग इसमें डिफ़ॉल्ट लगा सकते हैं, डिफ़ॉल्ट वैल्यू, मतलब कि अगर प्रोग्राम हम लोग का चेक करेगा ऊपर में केस वन से लेके इन्फिनिटी तक, आप लोग जहाँ तक उसमें लेवल देख सकते हैं, और अगर उसमें कोई भी नहीं हुआ तो डिफ़ॉल्ट वैल्यू में हम लोग स्टोर कर सकते हैं, कुछ अपने अकॉर्डिंग वैल्यू स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग इसको प्रोग्राम बनाकर और अच्छे से समझते हैं कि हम लोग इसको कैसे अपने प्रोग्राम में यूज़ कर सकते हैं। सो गाइस, Switch statement को समझने के लिए हम लोगों को एक प्रोग्राम बनाकर आप लोगों को मैं और बेहतरीन तरीके से समझाना चाहता हूँ। तो इसके लिए मैं एक प्रोग्राम बना रहा हूँ, I R receiver program. अब इसमें क्या होगा कि हम लोगों के पास एक रिमोट होगा और उसको I R receiver, मतलब कि Arduino में जो I R receiver हम लोग सेंसर लगाएंगे उसको हम लोग कंट्रोल करेंगे। मान लीजिए हम लोगों को फ़ैन ऑन करना है एक रिमोट से, बल्ब ऑन करना है, टीवी ऑन करना है, तो उसके लिए हम लोग एक प्रोग्राम बनाएंगे। बहुत ही शॉर्ट में मैं बनाऊंगा, ज़्यादा लॉन्ग नहीं बनाऊंगा। मैं सिर्फ आप लोगों को समझाने के लिए इस प्रोग्राम को बहुत शॉर्ट बनाने जा रहा हूँ। तो चलिए हम लोग प्रोग्राम बनाना शुरू करते हैं। तो इसमें मैं एक वेरिएबल बना रहा हूँ जिसमें कि जो I R sensor जो है उसका जो मैं इनपुट लगाऊंगा Arduino पिन में। तो इंटीजर वेरिएबल एक बना रहा हूँ मैं, इंट इंट रिसीवर में मैंने असाइन कर दिया है। मान लीजिए जो पिन नंबर Arduino में जो टेन है, मैं उसमें I R receiver का जो इनपुट पिन अटैच करने वाला हूँ। तो ये एक मैंने वेरिएबल बना लिया। अब चलिए मैं दो वेरिएबल बनाता हूँ जिसमें मैं एलईडी कनेक्ट करूँगा या फिर उसमें फ़ैन या फिर टीवी मैं कनेक्ट कर सकता हूँ। तो int int bulb bulb equal to three, int fan में मैं फ़ैन के लिए मैं पिन नंबर फोर को यूज़ कर रहा हूँ। तो गाइज़ यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि मैंने सबसे पहले एक रिसीवर के लिए पिन नंबर टेन को सेलेक्ट किया है जिसमें मैं I R receiver को कनेक्ट करूँगा, और दो वेरिएबल मैंने बनाया बल्ब और फ़ैन के लिए। अब चलिए हम लोग अपने Switch statement को मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ।
अब इस program में क्या होगा कि जैसे जो हमारा सेंसर है वो रिसीव करेगा वैल्यू। अब इसमें क्या होगा, स्विच रिसीवर, मैंने यहाँ पैरेंथेसिस के अंदर मैंने रिसीवर जो नाम का एक वेरिएबल बनाया जो कि Arduino में जो सेंस करेगा आईआर रिसीवर, वो यहाँ पे मैंने लिख दिया। ये एक वेरिएबल हो गया जिसमें मैं मल्टीपल स्टेटमेंट का वैल्यू को स्टोर करूँगा, यानी रिसीव कर भी सक, इसको रिसीव भी कर सकता हूँ। तो चलिए अब नेक्स्ट में हम लोग बढ़ते हैं केस लेवल वन। अब मान लीजिए वो कुछ वैल्यू रिसीव करेगा, ये जो रिसीवर मैंने ऊपर पैरेंथेसिस के अंदर लगाया, तो इसकी वैल्यू मान लीजिए एज एग्जांपल ये 88 रिसीव करेगा केस वन में। मैंने केस वन में इसको रिसीव करवा रहा हूँ 88। तो अब इस केस में क्या होगा, जैसे ही जो रिसीवर 88 जो कोड को रिसीव करेगा, मैं उसमें लगा सकता हूँ कि मान लीजिए मैं बल्ब ऑन कर सकता हूँ, तो digital write bulb bulb high. अब नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं केस लेवल टू में। अब इसमें क्या होगा कि मान लीजिए मैं कुछ अलग वैल्यू रिसीव करूँगा, मान लीजिए 98। अगर रिसीवर जो है हमने ऊपर डिफाइन किया है इंट रिसीवर, अगर पिन नंबर 10 पे वो जो वैल्यू 88 रिसीव करेगा तो इसके लिए मैं फ़ैन को ऑन कर सकता हूँ। तो चलिए इसको भी मैं लिख लेता हूँ यहाँ, digital digital write fan fan high. अब डिफ़ॉल्ट में मैं सेलेक्ट करूँगा, सेट कर देता हूँ, मान लीजिए digital write fan fan low, और नेक्स्ट मैं कर रहा हूँ बल्ब लो। अब चलिए इस program को हम लोग समझते हैं one by one, line by line कि ये काम कैसे करेगा। ऊपर में जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैंने यहाँ एक इंटीजर वेरिएबल बनाया रिसीवर के लिए, जो कि जो आईआर रिसीवर का सेंसर है पिन नंबर टेन को रिसीव करके वैल्यू देगा इसमें। नेक्स्ट में मैंने एक बल्ब नाम का एक वेरिएबल बनाया है और फ़ैन नाम का, जो कि पिन नंबर थ्री और फोर में कनेक्ट होगा, जो कि हमें आउटपुट देगा, जो फ़ैन और बल्ब को कनेक्ट करेगा। अब चलिए हम लोग स्विच स्टेटमेंट को और डीपली समझते हैं। तो यहाँ मैंने लिखा स्विच पैरेंथेसिस के अंदर हमने लगाया है रिसीवर का जो हमने वेरिएबल डिफाइन किया था उसका नाम, मतलब कि जो वैल्यू रिसीव करेगा वो हमारे प्रोग्राम के स्टेटमेंट के अंदर यानी कि कर्ली ब्रैकेट के अंदर देगा। मान लीजिए प्रोग्राम हम हम लोग रिमोट का बटन दबाते हैं तो एक बटन मैंने सेलेक्ट किया, मान लीजिए रिमोट में जो बटन नंबर वन है वो कोड दे रहा है 88, यानी कि रिसीवर जो है हमारा 88 को रिसीव करेगा। तो उस केस में क्या होगा कि हमारा जो है डिजिटल राइट, हम लोग चाहें तो इसमें बल्ब को मैंने यहाँ हाई कर दिया है, मतलब कि अगर रिसीवर रिसीव करेगा 88 वैल्यू को तो हमारा जो है बल्ब ऑन हो जाएगा, ठीक है। अब इसको मैंने इस, इस स्टेटमेंट को यहाँ से हमने हमें ब्रेक करने की ज़रूरत है, मतलब कि इसको टर्मिनेट करने की ज़रूरत है, नहीं तो यहाँ से ये कंटिन्यू होता रहेगा, हमारा प्रोग्राम लूप में चला जाएगा, सही से काम नहीं करेगा। तो इसको हम लोग ब्रेक करने के लिए यहाँ ब्रेक स्टेटमेंट लगाते हैं, उसके बाद फिर सेमी कोलोन से इसे टर्मिनेट करते हैं। अब नेक्स्ट केस लेवल टू में हम लोग आते हैं। इसमें अगर मान लीजिए हम लोगों का जो रिसीवर है 98 वैल्यू को रिसीव करेगा तो हम लोग इसमें मैंने यहाँ सेट किया है फ़ैन ऑन हो जाएगा, मतलब कि जैसे वो 98 वैल्यू को रिसीव करेगा हमारा जो Arduino है फ़ैन को ऑन कर देगा। अब ये तो हो गया रिसीव करने के लिए। अब मान लीजिए वैल्यू नहीं रिसीव कर रहा है रिसीवर, तो उस केस में क्या होगा, हम लोग डिफ़ॉल्ट वैल्यू में इसको सबको हमने लो कर दिया है। मान लीजिए Arduino में हमने प्रोग्राम, मान लीजिए लाइट ऑन किया हमने, लाइट चली गई, लाइट आया, तो उसमें हम लोगों को क्या करना है कि लो कर सकते हैं या हाई कर सकते हैं डिफ़ॉल्ट में। तो जैसे ही Arduino ऑन होगा तो ये जो बल्ब और फ़ैन है लो रहेगा। जब हम लोग रिमोट से इसको इंस्ट्रक्शन देंगे तभी हमारा जो फ़ैन और बल्ब ऑन होगा। सो गाइज़, अगर आप लोगों को अभी भी कुछ डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछना, और उससे भी ज़्यादा अगर बड़ा डाउट हो तो आप लोग मेरे इंस्टाग्राम को फॉलो करके वहाँ आप लोग पर्सनली मैसेज कर सकते हो। और अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और सब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।